श्री नाज्जी गुरुजी गोलाखादेश, मा भगवती गोलाखादेश, रांची वाले भाहिरा बाबा गोलाखादेश, आप सभी गोलाखादेश साबर मंत्रों में बहुत प्रकार के मंत्र होते हैं मुख्यता जिसमें पाच मंत्र माने जाते हैं प्रबल साबर बर्वर साबर बर्राटी साबर अड़या साबर डार साबर तो जब मैंने साबर मंदर का प्रकार बताया था तो किसी एक साधक ने मुझे ऐसा लिखा था कि गुरुजी ऐसा क्या साधना जिसमें की भगवान को ही आप बुरा भला बोलो या भगवान से सौदा करो जिसे बराटी है बराटी का जो भाशा होता है वो काफी तीव्र होता है और अगर गुरु मुखी है तो इसका बड़ा जोरदार प्रभाव होता बर्बर साबर मंदर जैसे तो बर्बर में भगवान से या शक्तियों से सौदा होता है तो उन्होंने बोला यह तो सही नहीं है गुरुजी कि आप लोग देवताओं के साथ ऐसा करते हैं साबर मंत्र सिद्ध करने के लिए इस तर तक जाना या सिद्धियों को पाने के लिए तो आज मैं जो आप लोगों को बताने वाला हूँ वो है जो सात्विक मंत्र होते हैं वो अगर आपके सिद्ध ना हो रहे हूँ ठीक है जो संस्कृत के मंत्र हैं वो अगर आपके सिद्ध ना हो रहे हूँ तो उन मंत्रों को बलपूर्वक कैसे सिद्ध करवाला है सात्विक मंत्र भी बलपूर्वक सिद्ध होते हैं, उसका आज मैं आप लोगों को विधान बताऊंगा, देखो, मंत्रों का जो सिद्धी का प्रक्रिया होता है, जो सात्विक मंत्रों के सिद्धी का प्रक्रिया है, उसमें पुरुष्चरन होते हैं, पुरुष्चरन का भूमिका ठीक है सिद्ध करने के लिए जो जो आपको शुरू से जिन्यमों का पालन करना उसको पुर्वाचरन बोलते हैं है तो पुर्वाचरन के पाच हंग माने जाते हैं सबसे बहला होता है जूत जब जब्जा करते हैं। दूसरा होता है हो मैं यह दो चीज तो आप लोग के लिए उसके शक्ति को जगाई और उसके बाद ये पांच चीज कीजिए अगर सातविक मंत्र है तो उसके और भी नियम होता है जैसे आपको बिस्तर पर नहीं सोना होता आपको हमेशा प्रिथिवी पर सोना होता अच्छा यह होता है कि जहां आप साधना कर रहे हो वहीं पर सोई जितने दिन आप साधना करना है तब तक आपको ब्रहमचरे का पालन करना चाहिए मौन जादा सा जादा इंसान को मौन रहना चाहिए और उसके बाद जो मन की विरक्तियां है उस पर पूरा काबू होना चाहिए ठीक है तो यह कुछ चीजें हैं जिसको अगर आप फॉ सिध्धी नहीं होता वो चार बार कर ले पांच बार कर ले तो सबसे पहले तो बात यह है कि जो संक्या सिध्धी की है जो सतियुग में या द्वापर में जो किताब लिखे गए या त्रेता में जो किताब लिखे गए उसमें और अभी में जाप का जो संक्या है अगर उसमे द्वापर में उसका चारगुना हुआ, त्रेता में फिर जो चारगुना का फिर चारगुना हुआ, और जो अब है वो 16 का चारगुना होगा, समझ रहा है अबाग, तो टुदी पावर 4 हो गया है, तो इतना जाप संख्या आपको बढ़ाना होगा, साधना को सिद्ध करने के लिए, रात में तीन से सुभा के बारा बजे तक आप साथविक मंदर की साधना कर सकते हैं, अगर साबर करते हैं, तो हम ठीक उलट करते हैं, कि दोपहर के बारा से तीन तक आप साधना कर सकते हैं, और रात में फिर बारा से तीन आप साधना करते हैं, ठीक है, और जो विभ कि आप कितने भी अच्छे तरीके से साधना करिए मंत्र जाप कीजिए कुछ ना कुछ ऐसी तुटी रह जाती है जो तुटी एक आम इंसान समझ नहीं पाता है तो उस मंत्र दोश का निवारन होता है आपका मंत्र सिद्ध नहीं हो रहा है इसका मतलब कहीं न कहीं कोई न कोई मंत्र दोश है उस तिती में उस मंत्र का निवारन होता है उस दोश का निवारन होता है और इसका छे तरीके से निवारन होता है और जैसे मैं हमेशा बताता हूँ कि किसी भी क्रिया को करने के लिए ब उसके बाद injection लीजिए, ठीक है, ऐसा नहीं करिएगा, एक ही बार injection ले लीजिए, तो हो सकता रियाक्टर जाए, तो वैसे ही 6 स्टेज है, अगर आपका मंत्र सिध नहीं हो रहा है, तो मैं एक-एक करके ये 6 स्टेज आपको बताता हूँ, पहले स्टेज जो है, उसको कहता है ब्रहामन, अगर आपका मंत्र आप हर विधी विधान कर रहा है, आपको चूक नहीं पता चल रहा है, तो फिर आप ब्रहामन का प्रयोग करेंगे, ब्रहामन के प्रयोग में क्या होता है, जो भी आप मंत्र की सिध्धी कर रहे हैं, ठीक है, जो भी आपका मंत्र है, उसके प भोज पत्र पर लिखिए, बास के कलम से या फिर चमेली के कलम से, उस पर उस मंतर को लिखिए, ठीक है और फिर उसको वो जो भोज पत्र है, उस मंतर को दूद, मद्धु और पानी में डुबो कर किसी एक बरतन में फिर आप रखिए जब भी आप फिर से पुजा शुरू करते हैं तो इस कारे को हर बार आपको करना है और एक मंत्र की जैसे ही आपकी सिद्धी हो जाती है उसके बाद इसका विसर्जन कर देना है एक मंत्र का आपने सिद्धी शुरू किया इसको एक बार करिए और उसके बाद फिर इसका विसर्जन कीजिए फिर दूसरे मंत्र की सिद्धी में फिर यह जो उपाय है इसको फिर स करेंगे धे तिखे अगर रोधन का प्र्योग होता है तो उसमें क्या करना होता है कि जो आपका मंत्र है उसके आगे और पीछे आप ओम लगाकर जाब करते हैं को हो हießen कि मंत्र महनद के चलो हों भूर भूर्भुहस्वा है तो ओम फिर ओम भूर्भुहस्वा ठीक है और अंत में फिर ओम लगेगा इससे भी बात ना बने तो फिर मंत्रवशीकरण होता है मंत्रवशीकरण में क्या करना होता है लाल चंदन ले लिजे, जिसको रक्त चंदन भी बोलता है, हल्दी लीजे, मैंसिल लीजे और धतूरे लीजे, इन सब को पीस करके गुलाब जल में मिला करके एक सियाई बनाईए, फिर जो मंत्र है उसको लकडी के कलम से भोजपत्र पर लिख करके चांदी या तामबा का एक ताबीज बना लिजे, ठीक है, उस ताबीज में इस भोजपत्र को बंद करके डाल दीजे और फिर उस ताबीज का अच्छा से धूप दीब दीखा करके उसको अपने गले या फिर हाथ में धारन कर लिजे, इतना करने से, इसको करने के बाद फिर से जब आप पूरा मंत्र जाप और हवन मारजन सब करेंगे, तो आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा, अब भी सिद्ध नहीं हुआ तो, तीसरे चरण के बाद भी सिद्ध नहीं हो रहा है तो, जो मंत्र इसको पिंडिन करता है, पिंडिन में क्या करना होता है, जो मंत्र होता है उसका उल्टा जब होत और इसमें जैसे आप जाब कर रहे हैं इसके साथ ही एक आख लिजेगा आख का जो दूद होता है उस पर इस मंत्र को भोज पत्र से लिख लिजेगा और अपने बाएं पैर के नीचे रख लिजेगा मतलब आज उसको दाब देना है तो एक तरफ से उल्टा मंत्र जपेंगे दूसरा तरफ आख के दूत्र से भोज पत्र पर उस मंत्र को लिखे अपने बाएं पैर से उसको दाबे रखेंगे ऐसा करने से वो मंत्र सिद्ध होता है इस उपाई से मंत्र सिद्ध ना हो तो पांचवा हो पाए इसको सोशन करते, नाम ही इसका सोशन है, जो मंत्र है उसके आगे में वायू बीज यम लगाएंगे, उसके बाद इसका पूरा जाप करेंगे, फिर इसका दशान सहवन करेंगे, दशान सहवन करने के बाद जो हवन से जो भस्म की प्राप्ति होगी, उससे भोजपत्र पर जिस मंत्र की सिद्ध हम करना चाह रहा है उसको लिखेंगे उसके बाद इसका एक तवीज बना करके इसको गले में धारन करेंगे इससे मंतर शिद्ध हो जाना चाहिए इस पर भी अगर मंतर शित नहीं हो तो फिर पोषण करते हैं तो मूल मंत्र जो भी है उसके आसपास वाला जो बीज है जैसे एम है क्लिम है सो है जोड़कर जब करिएगा और गाय के दूद और मधू को मिला करके भोज पत्र पर मंत्र लिखिएगा और इसको फिर हाथ में बान लीजेगा एक टाबीज में ऐसा करने से यह मंत्र पक्क का सिद्ध होगा छे अलग-अलग विधान और छे अलग-अलग विधान जवरदस्ती मंत्र सिद्ध करने के लिए कि मतलब अगर देवताओं की सिद्धी में, उनकी सेवा में कुछ काम आपका अधूरा भी रह जाता है, जिसके चलते हैं वो सिद्धी नहीं हो पा रही है, तो इन विशयों को करने से आपका वो मंत्र सिद्ध हो जाएगा, चलो एक बोनस देता हूँ, एक और विधाने, उसक में रम लगेगा, मतलब ओम रम, ओम भूर, ओम भव, ठीक है, और इसको जब करना होता है, ठीक है, इसके साथ में पलास और खाकेरे का बीज का जो तेल होता है, उससे भोजपत्र पर मंत्र को लिखिए और ताबी इसके रूप में इसको धारन कीजिए, ये अचूग उपा को शुरुवात में नहीं करते है, रम बीज का उपयोग शुरुवात में नहीं करते हैं, जो रम बीज के बारे में जानते हैं, उनको पता होगा कि रम बीज का शुरुवात में उपयोग क्यों नहीं होता है, बहुत उग्र बीज है ये, तो छे बोलके मैंने आप लोगों क कि कवर अप कर लेना है तो कवर अप करके और उसके बाद उसकी साधना करते हैं ठीक है यह साधविदान हो गए इससे आप लोग सब जो भी मंतर के पीछे आप पड़े हुए हैं उसको सब सिद्ध करिए और उस देव कृपा का जो भी फल है उसका आप लोग उभोग की लिए ऐसे मेरी कामना है इस महिने 24-25 तारीक को शिवपूरी में शिविर लगेगा जिसको आना है 20 लोगों की इस बार इंट्री है तो वो वेबसाइट पर जाके रेजिस्ट्रेशन करा सकता है कि वाटसप पर मुझसे पूछ सकता है कि कैसे रेजिस्ट्रेशन होगा शिविर में हवन का तौर तरीका दिख्छा और जो भी हमारे कारिफनात संप्रदाय का जो भी सम्विधान है वो बताया जाता है जिनको भूद्प्रित में इंट्रेस्ट है वो हैंड्बुक फर पार iliashay 1885 कराकाची